गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि digital mode pan card क्या होता है या पेपरलेस pan card क्या होता है। इस मोड में आपको किसी भी डॉक्यूमेंट अपलोड की ज़रूरत नहीं होती है। Neither you have to upload photo और साइन, ना ही इसमें फ़ोटो अपलोड करनी होती, ना साइन अपलोड करना होता है, ना ही कोई फॉर्म स्कैन करके अपलोड करना होता है। इसमें सिर्फ आपको Aadhar card में दो ओटीपी आते हैं, वो डाल के आपको पूरा फॉर्म कंप्लीट करना होता है। बस इस फॉर्म में कंडीशन ये है कि आपके Aadhar card में mobile नंबर फीड हो। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि ये कैसे करना है। और ये आपका CSC में भी है और ये ओपन सोर्स में भी है। तो मैं खैर CSC यूज़र हूँ तो मैं आपको CSC के ज़रिए बता रहा हूँ। तो यहाँ से आपने शुरू करा फॉर्म भरना। ये देखिए आपने digital mode सिलेक्ट किया। अगर आपको हार्ड का हार्ड हार्ड कॉपी और नेट पे ई पैन चाहिए तो आप ये सिलेक्ट करिए, और अगर आप सिर्फ ई पैन चाहते हैं मेल वाला तो आप ये बगल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो खैर मुझे दोनों ही चाहिए थे, मैंने सेलेक्ट कर लिया। फिर आपने जो आधार के अकॉर्डिंग डिटेल्स फिल कर ली। ये one of the easiest mode है pan card का अब तक कि मैंने जो देखा, इससे सरल तो कुछ नहीं हो सकता। कोई अगर किसी को pan card फॉर्म वगैरह नहीं भरना आता है तो ये सबसे ईजी वे है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें pan card आपका दो से तीन दिन में आ जाता है। ये देखिए आपने इसमें कर दिया, ये सब ऑटोमेटिक पहले से सिलेक्ट रहता है। आधार नंबर आपने डाल दिया, फिर इनका जो नाम है Aadhar card के अकॉर्डिंग वो डाल दिया आपने। ये देखिए पूरा ऑटोमेटिक ये फीड है इसमें। इसके बाद पेमेंट वाला पेज पे जाएंगे आप, पेमेंट करेंगे। जो physical कॉपी होती है उसके सत्तावन रुपये नाइन्टी सेवन रुपये कटते हैं, और ये digital mode है तो इसके दो रुपये एक्स्ट्रा कटते हैं, निन्यानवे रुपये। तो मेरे हिसाब से दो रुपये तो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। अगर आधार में mobile नंबर फीड है तो आप प्लीज़ digital mode पे ही जाएं, और बहुत ही इजी है ये।
और जैसा कि आधार में ये सब डिटेल्स फीड नहीं होती हैं तो फिर ये आपको मैनुअली डालनी पड़ेंगी। इनका mobile number, email ID, email ID जो आपका जिसमें आप ई पैन चाहते हैं वो ईमेल आईडी आप डाल दिएगा। फिर pan card में आप फादर का नेम चाहते हैं तो इसमें फादर का नेम मेंशन कर देंगे और नो पे टिक लगा देंगे। फिर आपने नेक्स्ट करा। अब इसके बाद देखिए ये वाला ऑप्शन आ गया, यहाँ पर आपका ओटीपी आएगा। रजिस्टर्ड जो आधार पे रजिस्टर्ड mobile नंबर है उसमें ओटीपी आएगा और फिर आपको ये इसमें ओटीपी डाल देना है। ये आपने इस पर ओटीपी डाल दिया। अब देखिएगा जो आधार में एड्रेस पड़ा होगा एज it is वही कॉपी हो जाएगा। ये देखिए, जैसा कि आपने देखा Aadhar card के अकॉर्डिंग ये पूरा डेटा इसमें फीड हो गया। फिर आपने इसमें नो इनकम करके ये एक बार चेक कर लूँ कि हाँ ये सही है नहीं सही है। ठीक, आपने इसको अब नेक्स्ट कर दिया। फिर ये ऑटोमेटिक ये भी उठा लेगा आपके कोड के अकॉर्डिंग। यहाँ पर आपने हिमसेल्फ करा और फिर यहाँ पर प्लेस का नाम डाल दिया, कौन सी जगह से आप वेरीफाई कर रहे हैं इसको। फिर यहाँ से आप नेक्स्ट कर देंगे। अब इसके बाद एक और विंडो खुलेगी जहाँ पर आपसे एक और ओटीपी मांगा जाएगा आधार का। तो एज यूजुअल आप वहाँ पर Aadhar card नंबर डालेंगे। ये देखिए एक पेज अभी खुलेगा आपके सामने। ये देखिए यहाँ पर आपने Aadhar card नंबर डाला, फिर इसके नीचे वाल ओटीपी पे क्लिक करा, वही as usual registered Aadhaar number पे ओटीपी आएगा। इसमें आपने ओटीपी डाल करके चेक बॉक्स पे क्लिक करके सबमिट कर दिया। ये आपका पूरा कंप्लीट हो गया। ये देखिए अब ये आपका हो गया। इस अब आप चाहें तो इस पेज की को प्रिंट करके या इसके स्क्रीनशॉट लेके जैसा बेहतर लगे आपको अपने पास रिकॉर्ड में सेव कर लिए, कस्टमर को ये आप दे सकते हैं। ये देखिए आपका इसमें Aadhar card मैच भी हो गया है।
और एक चीज़ बता दूं आपको कि इसका जो pan card आएगा वो pan card में फ़ोटो वही लगी होगी जो Aadhar card में लगी होगी, और जहाँ पर साइन करना होता है वो वाला कॉलम जो होगा, वो वाला स्पेस जो होगा वो ब्लैंक होगा, उस पर वाइट पट्टी लगी होगी, तो उसमें चाहे तो आप अलग से साइन कर सकते हैं। So thanks a lot for watching this video and have a good day.